अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome back to Rumana's world. आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के सामने चाप फ्राई bakraeidspecial. तो ये इतनी अच्छी रेसिपी है कि जब आप ये अपने घर वालों को बना के खिलाएंगे तो या तो आपका हाथ काट लिया जाएगा या तो फिर आपका हाथ चूम लिया जाएगा। तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि कैसे बनाते हैं चाप फ्राई बहुत ही ईजी वे में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो सबसे पहले मैंने ले लिया था 500 ग्राम mutton chap लिया था मैंने, और इसे अच्छी तरीके से वॉश करना है। वॉश करके इसे आपको इसका सारा पानी ड्राई कर लेना है, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। ये थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में हम ऐड करेंगे ताकि इसे कुछ भी स्मेल अगर हो तो वो ख़त्म हो जाए। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको इससे ज़्यादा रेड चिली पाउडर अगर ऐड करना है तो आप और ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैंने एक ही चम्मच लिया था। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच gram masala powder, टीस्पून से मैंने डाला है। और ये डालने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक पिंच food colour. ये ऑरेंज food colour है, इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और उसमें टेस्ट नहीं होता है। और उसके बाद ये मैंने चार से पाँच हरी मिर्च ले लिया था, इसे मैंने मिक्सर में डाल के क्रश कर लिया था। तो इसे डालने से ना फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और उसके बाद इसमें हमें डाल देना है एक कप भर कर हमें इसमें डालना है दही। तो दही डालना ज़रूरी है, ये इससे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, थोड़ा सा खट्टापन हो जाता है और जो पीसेज है वो टूटती भी नहीं है। तो इसमें दही डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक चॉप की हुई प्याज, और आपको रफली चॉप कर लेना है और डाल देना है। और फिर अब इन सारी चीज़ों को आपको कर लेना है मिक्स। मिक्स करने के बाद इसे हम डाल देंगे आ, कुकर में प्रेशर लगाने के लिए। तो नमक आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। तो मैंने इसलिए आपको इन सारी चीज़ों को एक बोल में मिक्स करके दिखा दिया था। और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम सारे जो मटन है, मटन की चाप को हम शिफ्ट कर लेंगे एक कुकर में। तो अब हम चलिए शिफ्ट कर लेते हैं इसको। पहले हमने मिक्स कर लिया है, मिक्स हो चुका है ये बहुत ही अच्छी तरीके से। तो हम इसे शिफ्ट कर लेंगे एक कुकर में और आपको इसमें लगा देना है तीन सीटियाँ। अगर आप तीन से ज़्यादा लगाएंगे, चार, तो ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये जो मटन होता है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है और ये चा, चाप का है तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, इसलिए आप इसमें तीन से ज़्यादा मत लगाइए। और क्योंकि इसमें पानी भी बहुत ज़्यादा रिलीज़ होता है तो उस पानी को भी हमें ड्राई करने के टाइम पे भी हमारा जो चाप है ना वो और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। तो आप बस तीन सीटियाँ ले लीजिए। तो मैंने देखिए ये तीन सीटियाँ हो चुकी थी, तो मैंने ढक्कन हटा दिया है और ये देखिए कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा रिलीज़ हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इस जो भी पानी है ना, इसे हमें हाई फ्लेम में ड्राई करना है। तो पानी आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा है। तो इसे हमें जितना हम ड्राई करेंगे ना तो जो भी बोटियाँ, बोटियों में हल्की सी कसर है वो भी पूरी हो जाएगी और जो मसाला है हमारा वो बहुत अच्छी तरीके से ठीक हो जाएगा। फिर हमें फ्राई करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी, प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब हम इसे हाई फ्लेम में बहुत ही अच्छी तरीके से भून लेंगे। आपको ज़्यादा चम्मच नहीं लगाना है इसमें, वरना ये जो पीसेज हैं वो टूट जाएंगे। बस आपको फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई कर देना है और एक बार देख लेना है उठा के कि कितनी थिकनेस बची है, कितना थिक हुआ है या अभी भी ये पतला है। तो आप उसे इस तरीके से हाई फ्लेम में बहुत ही अच्छी तरीके से गाढ़ा कर लीजिए। फिर जब ये गाढ़ा हो जाएगा, देखिए ये बहुत ही अच्छे से सूख चुका है, ड्राई हो चुका है। तो अभी हम फ्लेम को कर देंगे बंद। तो ये ठंडा होने के बाद अभी और भी ज़्यादा थिक होएगा और इसे हम एक बोल में ना शिफ्ट कर लेंगे और इसे कर लेंगे थोड़ा ठंडा। ठंडा करने के बाद इसमें हमें और भी कुछ मसाले हैं वो हमें डालने हैं। तो मैंने बोल में देखिए शिफ्ट कर लिया था और इसे थोड़ा ठंडा कर लिया था, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ, अभी भी ये थोड़ा गर्म है। तो इसमें हम अभी और सारी चीज़ें जो हमें मिलानी है फ्राई करने से पहले वो हम डाल देंगे। इसमें दो चम्मच मैंने डाल दिया था चिली फ्लेक्स और चिली फ्लेक्स डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस, ये भी डालना है। और क्योंकि हमने दही भी डाला है तो मैंने इसमें आधा ही नींबू डाला है। और एक चम्मच ये है चाट मसाला, इसे टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है तो आप भी इसे ज़रूर से डालिएगा। और इसमें हम डाल देंगे एक ये है आ, mutton masala जो आता है आपका, mutton fry मसाला, वो मैंने इसमें डाला है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है डालने की। और यह है कसूरी मेथी, कसूरी मेथी भी आप इसमें डाल दीजिए। अगर आप इसे ड्राई रोस्ट करके क्रश करके डाल देंगे तो खुशबू और ज़्यादा अच्छी आती है। और फिर आपको इसमें ऐड कर देना है थोड़ा सॉल्ट, क्योंकि हमने पहले भी ऐड किया है तो आपको अभी बहुत ही कम क्वांटिटी में इसमें ऐड करना है, बहुत ही कम क्वांटिटी में, वरना ज़्यादा हो जाएगा। और एक कप भर के आपको इसमें डाल देना है कॉर्नफ्लावर। इससे क्या होता है ना, बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है और जो चाप है वो बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाती है, क्रिस्पी बन के तैयार होती है और जो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, अंदर से जूसी और ऊपर से क्रिस्पी। और इसमें हम थोड़ा डाल देंगे ऑरेंज food colour, ताकि जो कलर है वो थोड़ा और अच्छा आ जाए। फ्राई करने के बाद कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है अगर हम इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर मिला देते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मेरे पास था तो मैंने ऐड कर दिया। और ये बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है और इसे मैंने रख दिया था टेन मिनट्स के लिए। टेन मिनट्स के बाद मैंने इसे फ्राई करना स्टार्ट किया था। अगर आपके पास टाइम है तो आप भी रख दीजिए, नहीं है तो आप झटपट भी बना सकते हैं।
तो फिर ये मिक्स हो चुका था और फिर मैंने ना एक कढ़ाई में ना रिफाइंड ऑयल गरम कर लिया था। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको गर्म करना है। तो ये देखिए तेल मैंने गरम कर लिया था। तेल गरम करना है उसके बाद ही आपको डालना है। आप अगर थोड़ा ठंडे तेल में डालेंगे ना तो फिर ये चिपक जाएगा। तो तेल को गर्म करना है, बहुत ज़्यादा हॉट भी नहीं करना है, मीडियम रखना है उसका टेम्परेचर। और यहाँ पे मैंने एक एक करके सारी चाप्स में डाल दिया था फ्राई करने के लिए। और ये देख रहे हैं आप ना कि फ्राई होना स्टार्ट हो चुकी है चाप। तो मैंने ऐसी बहुत सारी रेसिपी अपने चैनल पे ना अपलोड किया है, आप जाके देख सकते हैं। आ, मैंने आ, मटन हांडी भी बना के शेयर किया है, मटन हांडी है और मटन खपसा जो है, मटन रान खपसा, ये सारी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही यूनिक तरीके से मैंने शेयर किया है, तो ज़रूर से देखिए और आप लोग भी ट्राई करिए। और जो चैनल पे नए हैं वो वीडियोस को शेयर कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। और आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट्स में वो भी मुझे बताइए। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई होना स्टार्ट हो चुकी है, ऑलमोस्ट हो चुकी है फ्राई, क्योंकि ये ऑलरेडी पक चुकी है। तो इसे हमें बस इतना ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है वरना वो जल जाएगा। तो अब हम इसे ना डिश आउट कर लेते हैं, इसे हम निकाल लेते हैं, क्योंकि ये अभी चाप हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो चुकी है। आप इसका कलर भी देख रहे हैं कि कलर कितना ज़्यादा अच्छा है और ये खाने में भी उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड जूसी है। तो आप इसका कलर देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत है और आप अगर मेहमानों को बना के खिलाएंगे तो डेफिनेटली आपका हाथ चूम लिया जाएगा या सच में आपका हाथ काट दिया जाएगा। <laughs> तो प्लीज़ आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो ये मेरी तरीके से बनाइए, आपने चाप तो बहुत ही तरीके से बनाया रहेगा, लेकिन एक बार मेरी तरीके से भी आप ट्राई करिए। और ये सब फ्राई हो चुका है तो हम इसे निकाल लेंगे, डिश आउट कर लेंगे। और मैंने अचार की भी रेसिपी आप लोगों से शेयर किया है, तो आप लोगों को मेरे अचार की रेसिपी कैसी लगी वो भी बताइएगा कमेंट्स में। और बहुत ही यूनिक तरीके से मैंने बताया है आप लोगों से। और ऐसी बहुत सारी रेसिपी जो bakraeidspecial है मैं शेयर करती रहूँगी आप लोगों से। बस आप लोग शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।